आज मैं आपके सामने maths का एक क्वेश्चन लेकर आई हूँ। क्वेश्चन क्या बोला, फाइंड द रिमाइंडर, और यहाँ दिया हुआ है एट का पावर सेवेंटी वन अपॉन इलेवन दिया हुआ है। यहाँ पे देखिए डिवाइड करना है, तो एक तरीका तो ये है कि नॉर्मली जो हम क्या करेंगे कि एट को सेवेंटी वन टाइम्स लिख करके फिर उसको इलेवन से हम डिवाइड करेंगे, तब फिर डिवाइड करते करते वो क्या हो जाएगा, जो लास्ट में रिमाइंडर आएगा वो आंसर कहलाएगा। तो ये तो बड़ा लेंथी प्रोसेस हो जाएगा। तो यहाँ पर एक थ्योरम है, फर्मेट लिटिल थ्योरम, उसकी हेल्प से हम इस क्वेश्चन का आंसर इजी वे में इसका हम जो है रिमाइंडर फाइंड कर सकते हैं। उस थ्योरम का नाम है, मैं यहाँ थ्योरम लिख दूँ, उस थ्योरम का नाम है फर्मेट लिटिल थ्योरम। ये थ्योरम है फर्मेट लिटिल थ्योरम, ये डबल टी लिखा हुआ है, ठीक है। इस थ्योरम में क्या कहता है कि अगर ए का power p minus one upon p है तो इसका रिमाइंडर होगा वन। ये वन क्या है, रिमाइंडर। कहने का मतलब है कि अगर आप इस तरीके से सेट कर देते हैं जिसमें ए जो है, ए क्या है मैं बता दूं, ए है इंटीजर, और ये जो पी दिख रहा है ना, ये पी है आपका प्राइम नंबर, प्राइम नंबर। मतलब कि अगर आप इसमें सेट कर देते हैं जिसमें ए आपका इंटीजर है और उसके बाद p minus one और अपॉन p, यानी कि यहाँ पे अगर जो सेम नंबर प्राइम नंबर है वही सेम नंबर यहाँ डिनोमीटर में अगर होगा तब उसका जो भी उसका क्या रिमाइंडर होगा, उसका ऑलवेज वन रिमाइंडर होगा। तो अब हमको ये जो क्वेश्चन दिया हुआ है ना, इसको आपको बिल्कुल इसी में सेट करना है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको एक एग्जांपल देके बता दूं, मान लीजिए मैं आपको ए, ए, मैं इस इसमें आपको एक सेट करके दिखा रही हूँ। जैसे मैं यहाँ पर ए की जगह ले रही हूँ, मैं यहाँ पर ए की जगह थ्री ले ले रही हूँ और पी की जगह मैं यहाँ पर पी क्या है, प्राइम नंबर है, पी की जगह मैं सेवन ले ले रही हूँ। तो अब देखिए यहाँ पर आप ए की जगह थ्री ले रहे हैं और पी, यहाँ पी की जगह क्या है, यहाँ सेवन रखिए, सेवन माइनस वन अपॉन, और नीचे भी पी है, यहाँ सेवन। अगर इस तरीके से सेट हो गया तो ये अगर इस, तो यहाँ पर रिमाइंडर हमेशा इसका क्या होगा, वन कहलाएगा, रिमाइंडर हमेशा वन होगा। तो अब हमको इस क्वेश्चन को इसमें फर्मेट लिटिल थ्योरम में सेट करना है। तो देखिए कैसे सेट करेंगे, मैं इस क्वेश्चन को दोबारा लिख लूँ। हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ, एट का पावर सेवेंटी वन अपॉन इलेवन ये दिया हुआ है, ठीक है। तो मैं पेज को ऊपर करती हूँ, <coughs> ठीक है। हमें किसमें सेट करना है, हमें सेट करना है a p minus one upon p, तो इसका रिमाइंडर क्या होगा, वन। वन क्या है, रिमाइंडर है, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखिए कैसे करेंगे, एट है, सेवेंटी वन को हम सेवेंटी प्लस वन लिख सकते हैं। भाई सेवेंटी वन क्या है, सेवेंटी प्लस वन होता है अपॉन इलेवन, ठीक है। अब इसमें देखिए हमारा फॉर्मूला लगेगा पावर एंड एक्सपोनेंट का, क्या रहेगा, अगर x का पावर m प्लस एन है तो ये बराबर होगा x का पावर m डॉट x का पावर n, ठीक है। तो यहाँ पे कंपेयर कीजिए, एट हमारा क्या है, x है, ये हमारा क्या है, m है, और वन क्या है हमारा n है। तो देखिए क्या है, x का पावर m, तो x क्या है, एट है, फिर ये क्या है, m, m हमारा क्या है, m हमारा यहाँ पर सेवेंटी है, तो सेवेंटी डॉट, और ये क्या है, x, x हमारा क्या है, एट है, और ये क्या है, n है, n हमारा क्या है, वन है, अपॉन इलेवन, ये आया हमारे पास, ठीक है। तो पेज ऊपर करते हैं, ये आया हमारे पास। अब इसके बाद देखिए हम क्या करेंगे, ये क्या है, एट अप का पावर सेवेंटी डॉट एट का पावर वन, तो एट का पावर वन तो ये तो एटी के बराबर हो जाएगा, तो इसको यहाँ लिखिए। उसके बाद ये क्या है, एट का पावर सेवेंटी अपॉन इलेवन, ये है, ठीक है, इक्वल टू मतलब एट का पावर वन एट मैंने पहले लिख दिया, इक्वल टू, अब देखिए एट डॉट एट, अब इस सेवेंटी को अगर हम तोड़ के सेवेंटी है ना, इस सेवेंटी को हम क्या लिखेंगे, एट डॉट एट का पावर हम इसको यहाँ पर लिखेंगे सेवन इंटू टेन लिखेंगे। सेवन टेन जा क्या होता है, सेवेंटी होता है, तो मैंने सेवेंटी की जगह क्या लिख दिया, seven into ten upon eleven, ठीक है। अगेन अब यहाँ पर पावर एंड एक्सपोनेंट का फिर फॉर्मूला लगेगा, क्या लगेगा कि अगर x का power m dot m into n है तो ये बराबर होता है x का power m whole bracket power n, तो यही वाला फॉर्मूला इसमें यूज होगा। तो ये क्या हो जाएगा, इक्वल टू एट डॉट एट, देखिए ये एट लिख दिया। अब देखिए इसको आप समझिए m और इसको समझिए n, अब बेस हमारा क्या है, एट है यहाँ पर, अच्छा x का पावर क्या है, m है, तो m हमारा क्या है, सेवन है। फिर ये क्या है, यहाँ पे ब्रैकेट लगा है ना, तो ब्रैकेट लगाइए। फिर ये क्या है, n, n, n है ना, n हमारा क्या है, n हमारा टेन है, तो टेन लिख दीजिए अपॉन इलेवन। ये आपको समझ में आया, ठीक है। पेज ऊपर करते हैं, ये आया हमारे पास, ठीक है। तो ये हो जाएगा इक्वल टू एट डॉट एट का पावर सेवन अपॉन होल ब्रैकेट। अब देखिए जो टेन है ना, इस टेन को हम इलेवन माइनस वन लिख सकते हैं कि नहीं, लिख सकते हैं कि नहीं, लिख सकते हैं ना भाई। इलेवन में से वन माइनस करेंगे तो क्या आएगा, टेन आएगा। इस टेन की जगह हमने इलेवन माइनस वन लिख दिया अपॉन इलेवन, ठीक है। अब देखिए ये क्या है हमारा, ये एट है, एट को एकदम अलग रखिए इंटू, अब इस पूरे टर्म को, इस पूरे टर्म को समझिए, ये क्या दिया हुआ है, एट का पावर सेवन होल ब्रैकेट, और यहाँ पर ये क्या दिया हुआ है, eleven minus one upon eleven. केवल इस पर फोकस कीजिएगा, ये बिल्कुल आपका, यहाँ मैं लिख दूं A P minus one upon P, यही है, इसी में सेट करना था, इक्वल टू हम यहाँ पर इसको लिखिए एट का पावर सेवन और ये क्या है eleven minus one, eleven minus one upon eleven. तो कंपेयर कीजिए आप, देखिए ये ए है, ए हमारा क्या है, एट का पावर सेवन है, ठीक है, एट का पावर सेवन है, और यहाँ पर पी क्या है, पी हमारा देखिए इलेवन है, यहाँ पर पी देखिए क्या है, इलेवन है। तो इस तरीके से सेट हो जाएगा। तो मैंने बताया था ये किसके बराबर होगा, इसका रिमाइंडर क्या होगा, इसका रिमाइंडर वन होगा, वन हो गया। कहने का मतलब कि ये जो पूरा टर्म है ना, ये वाला पूरा टर्म, ये बिल्कुल इसमें सेट है, तो इसकी वैल्यू क्या होगी, वन होगी। मैंने बताया था ना, A P minus one upon P equal to one, ये वन क्या बताता है, रिमाइंडर बताता है। तो ये किसके बराबर हो गया, वन के बराबर, यानी कि ये हो गया एट, ये वाला एट लिख दिया इंटू, और ये पूरा वन के बराबर हो गया। तो इसका आंसर क्या आया, एट आया। तो एट यहाँ पर क्या है, आंसर है। तो ये रिमाइंडर है, ये हमारा रिमाइंडर आया है एट। तो उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन जो है अच्छे समझ में आ गया होगा।